नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर दिनेश कुमार शुक्ल, प्राध्यापक संस्कृत राजकीय महाविद्यालय बूंदी। मेरे इस चैनल पर आप सबका स्वागत है। बच्चों, हम Raghuvansh महाकाव्य की इस श्रृंखला में आज हमारा यह पांचवा व्याख्यान होगा। सोलह श्लोक हमने अब तक पढ़े हैं। आज हम पढ़ेंगे श्लोक संख्या सत्रह से लेकर बीस तक। राजा दिन भर नंदिनी के साथ वन में संचरण करके शाम हो चली है और अब वापस अपने आवास की ओर, गुरुदेव के आश्रम की ओर प्रस्थान कर रहा है राजा। कालिदास ने उपमा दी थी कि नंदिनी जो है वो पल्लव राग ताम्रा है। पल्लव यानी नवीन पल्लों के, नवीन पत्तों के राग यानी लालिमा के समान ताम्रवर्णी है। और प्रभा पतंगस्य, पतंग यानी सूर्य की प्रभा भी ताम्रवर्णी है। दोनों का वर्ण अग्नि के तुल्य है। अग्नि पवित्र करने वाली होती है, इसलिए दोनों ने दिन भर वन में संचरण करके दिग दिगंतरों को पवित्र किया। अब लौट रही हैं। ये कैमरा धेनु पर था, अब कवि का कैमरा घूमता है राजा की तरफ। राजा से पहले कवि एक बार नेचर, प्रकृति को दिखलाना चाहता है। प्रकृति कैसी हो रही है। बच्चों, शाम के समय यही प्रकृति इतनी खूबसूरत हो जाती है। दुनिया के सबसे खूबसूरत क्षण होते हैं सुबह और शाम। दोनों को संध्या कहते हैं। संध्या अर्थात संधि काल। प्रातः जब रात्रि दिन में बदल रही होती है और सायं जब दिन रात्रि में बदल रहा होता है। इन दोनों वक्त पर अगर आप अलर्ट हैं, अगर आप किसी नेचुरल प्लेस पर हैं, अगर आप सूर्योदय और सूर्यास्त देखते हैं, यकीन मानिए आपको कभी डिप्रेशन की समस्या नहीं होगी। और ये बहुत बड़ी उपलब्धि है, छोटी मोटी बात नहीं है। आज हर दस में से पाँच से छः व्यक्ति को मानसिक बीमारियां परेशान कर रही हैं।
और जितने ही विकसित देश हैं, वहाँ पर शारीरिक बीमारियों पर तो कंट्रोल है, लेकिन मानसिक बीमारियाँ उसी स्तर से, उसी रेंज से बढ़ रही हैं। उसका कारण है कि हम एक तो प्रकृति से दूर होते जा रहे हैं, दूसरे हम इतने मैटीरियलिस्टिक होते जा रहे हैं, हम इतने स्वार्थी, इतने आत्मकेंद्रित, इतने स्वकेंद्रित होते जा रहे हैं कि डिप्रेशन होना ही है। तो अगर डिप्रेशन से बचना है तो मैं ये कहूँगा कि कभी ये अनुभव लीजिए कि जब दिन रात्रि में परिवर्तित हो रहा हो, जब रात्रि दिन में परिवर्तित हो रही हो, किसी खुले स्थान पर मौजूद रहिए और देखिए ये दुनिया इतनी सुंदर है। सच में ये दुनिया इतनी सुंदर है कि यकीन नहीं होता ये वही दुनिया है जिसमें हम बाकी समय भी जीते हैं। तो ऐसी एक शाम की प्रकृति का वर्णन कर रहे हैं कालिदास। देखें। सपल्वलोत्तीर्ण वराहयूथान् आवास वृक्षोन्मुख बर्हिणानि ययौ मृगध्यासितशाद्वलानि श्यामायमानानि वनानि पश्यन्। आ, बच्चों एक मिनट मैं मोबाइल डाल दूं एरोप्लेन मोड पर ताकि कोई डिस्टर्ब नहीं कर सके। It's okay. सब पल्वलोत्तीर्ण वराह यूथानि आवास वृक्षोन्मुख बर्हिणानि ययौ मृगध्यासित शाद्वलानि श्यामायमानानि वनानि पश्यन्। कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ विशेषणों की वजह से वाक्य इतना लंबा मालूम होता है, क्लिष्ट मालूम होता है। स वनानि पश्यन ययौ, बस इतना सा वाक्य है। स यानी दिलीपा, वो दिलीप, राजा दिलीप, वनानि पश्यन वनों को देखता हुआ, ययौ चला। कैसे वनों को? वनानि के सारे विशेषण हैं। पल्वलोत्तीर्ण वराहयूथानि वनानि, आवास वृक्षोन्मुख बर्हिणानि वनानि, मृगध्यासित शाद्वलानि वनानि, श्यामायमानानि वनानि। ये चार विशेषण हैं। वन जो पल्वलोत्तीर्ण वराहयूथानि, पल्वल यानी क्षुद्र जलाशय, छोटे छोटे तालाब जो भर जाते हैं बारिश में, उनमें सुअर जो हैं वो बैठे होते हैं, जल क्रीड़ा कर रहे होते हैं और पानी को गंदा कर रहे होते हैं, सागर मोथे खा रहे होते हैं।
उनमें से सुअर अब निकल करके चल पड़े हैं। शाम हो रही है, अब वो निकल के चल पड़े हैं। पलवलो तीर्णानी वराह यूथानी, वराह यानी शूकरों के झुंड पलवलों से उत्तीर्ण हो रहे हैं, जिसमें ऐसे वनों को देखता हुआ राजा चला। आवास वृक्षोन्मुख बर्हिणानी, आवास वृक्ष की ओर उन्मुख हैं जो बर्हिणानी, बर्हिणानी यानी मयूर पक्षी। बर्हिणा जिसके सर पर कलंगी होती है वो अर्थात मयूर पक्षी। मयूर जो है अपने आवास की ओर चलते हैं। मयूरों को देखना, उनका चलना और उनका केका मेका करना बड़ा सुखद होता है। तो मयूर अब अपने आवास की ओर, आवास वृक्ष की ओर उन्मुख हैं। मृगध्यासित शाद्वलानी, मृगों से अध्यासित शाद्वलानी, शाद्वलानी यानी बाल तृणानी, शाद्वलाह बाल तृणाह यानी छोटी छोटी घास यानी मुलायम घास पर मृग बैठे हुए हैं, हिरण बैठे हुए हैं। सब तो अपने अपने घर की ओर चल पड़े हैं, हिरण कहाँ जाएंगे? हिरण का घर तो वन ही है। अब वो चर करके आराम से बैठ गए हैं। श्यामाय मानानी, और इस प्रकार से श्यामायमान वन को, श्यामाय वन यानी जिस पर अब अंधेरा घिरता जा रहा है, श्यामायमान होता जा रहा है, अंधकार घिरता जा रहा है, ऐसे वनों को देखता हुआ राजा चल पड़ा। आपीन भारोद्वहन प्रयत्नात् गृष्टिर्गुरुत्वात् वपुषो नरेन्द्रः उभौ अलंचक्रतुरंचिताभ्यां तपोवनावृत्तिपथं गताभ्याम। आपीन भारोद्वहन प्रयत्नात्, राजा और गौ दोनों मार्ग में धीरे धीरे चले। जंगल है और जंगल की भयावहता बढ़ जाती है रात होने के साथ, और शाम हो गई है, वन श्यामायमान होते जा रहे हैं, अंधेरा घिरता जा रहा है, लेकिन डर छू नहीं गया है, न राजा को न नंदिनी को। आपने पहले पढ़ा ना, स्ववीर्य गुप्ता ही मनोप्रसूति, मनु की संतान अपने ही पराक्रम से सुरक्षित है, उनको किसी का डर नहीं। वो आराम से जा रहे हैं, शान से चल रहे हैं। मंद गति गौरव का सूचक होती है, गंभीरता का सूचक होती है, बड़प्पन का सूचक होती है। लेकिन यहाँ मंद गति के पीछे कारण भी है, काव्यलिंग अलंकार है।
कारण बताया है, मंद गति राजा दिलीप की क्यों थी और गौ की क्यों थी। आपीन भारोत वहन प्रयत्नात्, आपीन के भार के उद्वहन के प्रयत्न से गृष्टि गौ। आपीन यानी भरे हुए स्तन। पहली बार सद्यः प्रसूता गौ है, पहली बार बच्चे को जन्म दिया है, इसलिए आपीन के भार को ढोने में उसे कष्ट हो रहा है। जब कई बार बच्चों को जन्म देगी, प्रैक्टिस में आ जाएगी। अभी सद्यः प्रसूता गौ है और एक प्रसूता है, पहली बार उसने बच्चे को जन्म दिया है, इसलिए आपीन के भार को ढोने की उसे आदत नहीं है, स्तनों के भार को ढोने की आदत नहीं है, इसलिए मंद गति से चली। और नरेंद्र गुरुत्वात् वपुषो, नरेंद्र यानी राजा अपने वपु यानी शरीर की गुरुता के कारण, शरीर के भारी होने के कारण। इससे लगता है कि राजा थोड़ा आलसी हो गया था, शारीरिक श्रम कम कर रहा था और शरीर उसका भारी हो गया था। आप इस सर्ग के अंतिम श्लोक में देखेंगे, अंत में देखेंगे कि राजा का शरीर भी हल्का हो गया है और मन भी हल्का हो गया है। अभी राजा का शरीर भी भारी है और मन भी भारी है। तो गुरुत्वात् वपुषो, शरीर के गुरुत्व के कारण, शरीर के भारी होने से नरेंद्र उभौ अलंचक्रतु, दोनों ने सुशोभित किया। क्या? अंचिताभ्याम गताभ्याम, अपनी सुंदर चाल से, तपोवनावृत्ति पथम, तपोवन के आवृत्ति पथ को, तपोवन के ओर, तपोवन की ओर लौटने वाला जो मार्ग है उसको दोनों ने अपनी सुंदर गति से, सुंदर गति, सुंदर गति, सुंदर चाल, धीमी चाल, सुंदर चाल। तो यद्यपि दोनों धीमे चल रहे थे, उनकी अपनी प्रॉब्लम्स थी, लेकिन उनकी इस धीमी चाल से तपोवन का जो लौटने का मार्ग था वह सुशोभित हुआ।
वसिष्ठ धेनो रनुयायिनं तम आवर्तमानं वनिता वनान्तात् पपौ निमेषालसपक्ष्मपङ्क्तिर् उपोषिताभ्यामिव लोचनाभ्यां वसिष्ठधेनोरनुयायिनं तम वसिष्ठधेनोरनुयायिनं तम आवर्तमानम आवर्तमानम आवर्तते असौ आवर्तमानः तम, जो लौट रहा था, प्रत्यागतम, लौटने वाले, लौटते हुए वशिष्ठ की धेनु के अनुयायी, वशिष्ठ की धेनु यानी कामधेनु की पुत्री नंदिनी के पीछे पीछे चलने वाले, उस लौटने वाले राजा को वनिता यानी स्त्री यानी राजा की स्त्री अर्थात सुदक्षिणा ने कहाँ से लौटने वाले को वनांतात, वन के सीमांत प्रदेश से, वन के अंतिम छोर तक जो चले गए थे वहाँ से लौटने वाले और वशिष्ठ की धेनु के पीछे पीछे चलने वाले उस राजा को पपौ निमेषालस पक्ष्म पंक्ति उपोषिताभ्यामिव लोचनाभ्याम। निमेषालस पक्ष्म पंक्ति निमेषे अक्षिनिमीलने अलसा आलस्य युक्ता पक्ष्मणाम नयन लोमनाम पंक्ति रेखा यस्याः सा निर्निमेषा सती। जिसने पलक झपकाने में आलस करी, पलक तक नहीं झपकाई, ऐसी पक्ष्म पंक्तियों के द्वारा, पक्ष्म पंक्ति यानी नयन लोमनाम रेखा, ऐसी नयन के लोम रोमों की रेखा के द्वारा, आँखों की जो बरौनियां हैं उन बरौनियों के द्वारा उपोषिताभ्याम इव लोचनाभ्याम उपा उपवास किए हुए नेत्रों से मानो पपौ पी लिया, राजा को देखा नहीं, मानो राजा को नेत्रों से पी लिया। किसी शायर ने कहा है, आओ कि तुम्हें देखकर इफ्तार कर लें हम, मुद्दत हुई है आँख को रोजा रखे हुए। ये खूबसूरत भाव शायद कालिदास से ही लिया होगा।
रानी के नेत्रों ने दिन भर से उपवास किया हुआ था। नेत्रों का उपवास क्या है? नेत्रों का भोजन है देखना, दर्शन करना। रानी ने सुबह जब राजा को विदा किया था, उसके बाद से किसी को देखा ही नहीं था। आंख बंद करके मानो तपस्या कर रही थी और अब राजा को लौटते हुए दिन भर के उपवास की पारणा कर रही है। दिन भर के उपवास के बाद जब आप भोजन करते हैं तो वो जो ईगरनेस होती है, वो जो उत्सुकता होती है भोजन करने में, उस चीज़ की कल्पना करें। उन नेत्रों ने राजा की उस छवि को मानो पी लिया जो दिन भर से आंखें भूखी थीं, जिन जिन आंखों ने दिन भर से उपवास किया था। अगला श्लोक देखेंगे। अब कैमरा घूमता है जिसमें फ्रेम में तीनों दिखाई देते हैं, सुदक्षिणा, राजा और उन दोनों के मध्य में नंदिनी। पुरस्कृता वर्तमनि पार्थिवेन प्रत्युद्गता पार्थिव धर्मपत्न्या तदंतरे सा वीरराजधेनुर्दिनक्षपा मध्यगतेव संध्या। कालिदास की बेहतरीन उपमाओं में से एक। जब कालिदास की बेहतरीन उपमाओं की चर्चा होती है उपमा कालिदासस्य के संदर्भ में, तो इस श्लोक की भी चर्चा आती है। एक दीप शिखा वाली उपमा और एक ये क्लासिक उपमाएं बन चुकी हैं। आगे आगे नंदिनी, पीछे पीछे राजा दिलीप और उनकी आगवानी करती हुई सुदक्षिणा और दोनों के मध्य में नंदिनी। क्या सीन बन पड़ा है, क्या दृश्य बन पड़ा है, देखें। राजा है दिन का प्रतीक, सुदक्षिणा रात्रि की प्रतीक है और नंदिनी संध्या के प्रतीक है। दिनक्षपा मध्यगतेव संध्या, दिन और क्षपा यानी रात्रि के मध्य में मानो संध्या है। पुरस्कृता वर्तमनि पार्थिवेन, वर्तमनि मार्गे, मार्ग में पार्थिव के द्वारा यानी राजा के द्वारा पुरस्कृता आगे करके चलती हुई। राजा मार्ग में जिसको आगे करके चल रहा था, ऐसी वह गौ, सा यानी गौ, प्रत्युदगता पार्थिव धर्म पत्न्या और पार्थिव यानी राजा की धर्म पत्नी के द्वारा प्रत्युदगता यानी आगे बढ़कर आगवानी की हुई, तदंतरे उन दोनों के मध्य में साधेनु वीरराज, वह धेनु सुशोभित हुई। कैसे? दिन क्षपा मध्य गतेव संध्या, मानो दिन और क्षपा यानी रात्रि के मध्य में संध्या हो। देखें, पहले ही कहा है कि नंदिनी का जो वर्ण था वो पल्लव राग ताम्रा था, नंदिनी का रंग भी संध्या के तुल्य तुल्य था। तो दिन और रात से तुलना जो राजा दिलीप की दी गई है, इस पर देखें, राजा दिलीप तेजस्विता के कारण दिन से उनकी तुलना की गई है और शांति और विश्रांति की प्रतीक होने से, चांदनी रात के तुल्य सौंदर्य होने से सुदक्षिणा को रात्रि कहा गया। और इन दोनों के मध्य में वह गौ संध्या है। संध्या यानी संधि यानी संध्या यानी मिलन स्थल, दोनों का संधि, दोनों का मिलना। इन दोनों को अब इस तरह से मिलाने के लिए यह गौ जिम्मेदार है कि उनको संतान प्राप्ति हो। बड़ा प्रैक्टिकल, बड़ा वैज्ञानिक अप्रोच भी है इस बात में कि जब आपकी फिज़िकल एक्टिविटीज़ कम हो जाती हैं तो आपकी सेक्स पावर भी कम हो जाती है। हो सकता है राजा की संतान अप्राप्ति के लिए यह भी एक कारण रहा हो। 21 दिन तक भूखे प्यासे रह करके दिन भर जंगलों में गाय के पीछे पीछे भटक करके पहाड़ों की चढ़ाई और उतराई पर राजा फिट हो जाता है। राजा के शरीर का जो वजन है, अतिरिक्त वजन, अतिरिक्त चर्बी, वो ख़त्म हो जाती है और अब राजा का शरीर भी हल्का हो जाता है और मन भी। तो इस राज कालिदास की सबसे बेहतरीन उपमा के साथ आज के इस व्याख्यान को यहीं विराम देते हैं। मिलेंगे अगली बार। धन्यवाद। शुभ रात्रि।